बालों को इतनी तेजी से लंबा और घना कर देगा कि कटवाने पड़ेंगे तुरंत आपको। हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपके बालों को लंबा और घना करेगा ये तरीका। निन्यानवे परसेंट लोगों को पता ही नहीं है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Roganusar में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ है। जी हाँ दोस्तों, हर महिला अपने बालों को बहुत प्यार करती है। सभी को अपने बाल लंबे, गहरे, सुंदर, चमकदार और मजबूत चाहिए। लेकिन आज की यह भागदौड़ भरी ज़िंदगी, प्रदूषण और खान पान से ज़्यादातर सभी महिलाओं में बाल झड़ने की समस्या पाई जाती है। लंबे काले बाल खूबसूरती बढ़ाने और पर्सनालिटी को बेहतर दिखाने का कार्य करते हैं। इसलिए सभी लड़कियां लंबे काले बालों का शौक रखती हैं। वहीं मॉडलिंग जैसे प्रोफेशन में भी ऐसी महिलाओं की ज़रूरत पड़ती है जिनके बाल लंबे, स्ट्रांग और शाइनी हों। लेकिन लाख कोशिश करने के बाद भी लंबा होना बहुत ही कम लोगों के लिए संभव हो पाता है, क्योंकि बालों की लंबाई को तेज़ी से बढ़ाना काफ़ी मुश्किल काम है। इसलिए इस मुश्किल काम को आज हम आसान बनाएंगे केवल इन तरीकों से, जो कि आपके बालों को तेज़ी से लंबा और घना कर देगा, वो भी बहुत ही कम समय में। लेकिन इसे जानने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छूटे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है। साथ में चैनल को Subscribe कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए। इसके लिए ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर सेलेक्ट करें।
नंबर एक, दोस्तों सबसे ज़्यादा घरेलू उपायों में शहद का इस्तेमाल होता है। शहद एक प्राकृतिक मॉइस्चराइजर है। बालों को जड़ से मजबूत करने में शहद मददगार होता है। दोस्तों हेल्दी हेयर और चमकदार बालों के लिए शैम्पू में शहद मिलाकर लगाएं। नियमित तौर पर ऐसा करने से बालों की चमक रेशमी होने लगती है। इसके लिए आप दो चम्मच शैम्पू में दो चम्मच शहद मिलाकर शैम्पू करना ज़्यादा फायदा करता है बालों के लिए। नंबर दो, दोस्तों दही में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपके बालों को कई समस्याओं से बचाते हैं। दही में पाया जाने वाला एसिड बालों के रोमों को खोलकर जड़ों से मैल निकालता है और जड़ों के पी एच स्तर को वापस लौटाने में मदद करता है। दही में मौजूद वसा जड़ों को पोषण देने के साथ साथ इन्हें हाइड्रेट भी रखती है। अगर आपको कोई संक्रमण की समस्या है तो आप उस समस्या से बचने के लिए भी दही का इस्तेमाल कर सकती हैं। नंबर तीन, दोस्तों बालों की देखभाल के लिए नींबू का उपयोग सबसे ज़्यादा होता है। फंगल इन्फेक्शन और डैंड्रफ की समस्या को दूर करने में लाभदायक होता है नींबू। बालों की ठीक से सफाई के लिए शैम्पू में नींबू का रस मिलाना चाहिए। बालों को बढ़ाने के लिए शैम्पू में एक चम्मच नींबू का रस मिलाकर लगाना फायदेमंद होता है।
नंबर चार, दोस्तों वैसे तो बहुत सारी हर्बल टी जिनका आप बालों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ बात करेंगे ग्रीन टी की। इसमें एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होता है जो बालों को टूटने से बचाने और उनको बढ़ाने में आपकी मदद करता है। इसके लिए आप दो कप गर्म पानी में ग्रीन टी के पैक को सात से आठ मिनट के लिए डुबो कर रख दें। अब इस पानी को गुनगुना होने के बाद अपने बालों में लगाएं और आधे घंटे तक छोड़ दें और फिर बालों को ठंडा होने के लिए रहने दें और उसके बाद बालों को आप ठंडे पानी से ही धुलें। नंबर पाँच, दोस्तों कैस्टर ऑयल से ज़रूरी फैटी एसिड से मिलते हैं, साथ ही ये विटामिन ई के गुणों से भी भरपूर होता है। अपने साधारण तेल की जगह सप्ताह में दो बार कैस्टर ऑयल से मसाज करें। कुछ ही समय में आपके बाल लंबे और घने होने लगेंगे।